इस वीडियो में पूरा डिटेल में बात करेंगे CS executive registration process के बारे में और फ्री में बुक कैसे ऑर्डर करना है इसके बारे में। चाहे आप CS executive का Exam December 23 में देना चाहते हो या June 23 में, सारे स्टूडेंट्स प्लीज़ वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिए। रजिस्ट्रेशन कैसे करना लाइव डेमो बताएंगे और साथ में क्या लास्ट डेट है, आपका एडिशनल डाउट के बारे में भी सॉल्व करेंगे, बुक कैसे ऑर्डर करना इसके बारे में भी गाइड करेंगे। यूट्यूब पे एकमात्र ऐसा चैनल है जो सीएस रिलेटेड सबसे पहले आपको अपडेट करता है, रजिस्ट्रेशन कैसे करना, Exam फॉर्म फिल कैसे करना और साथ में सीएस रिलेटेड गाइडेंस भी प्रोवाइड करता है। तो प्लीज़ आपके मन में कोई भी एडिशनल डाउट आने नहीं देगा, बस आप लोग रिलैक्स होकर के पढ़ाई करो। बस आप लोग एक काम कर सकते हो, Chartered Studies के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपको सीएस रिलेटेड थोड़ा सा भी डाउट आपके मन में ना आए। आप लोगों के जानकारी के लिए बता दें, पिछले तीन सालों से भी ज़्यादा से Chartered Studies सबसे पहले अपडेट करते आ रहा है। साथ में रजिस्ट्रेशन कैसे करना, Exam फॉर्म फिल करना, सबसे पहले यही चैनल पे वीडियो आता है। तो आप लोग रिलैक्स होकर के पढ़ाई करो और ये चैनल को बस सब्सक्राइब कर दीजिए। वही स्टूडेंट्स के मन में डाउट आता है जो लोग भी Chartered Studies को सब्सक्राइब नहीं किए होते, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए स्टूडेंट्स। इस वीडियो में बात करेंगे लाइव डेमो कैसे आपको रजिस्ट्रेशन करना और साथ में ये भी बताएंगे कैसे आपको फ्री में बुक मिलेगा। तो प्लीज़ स्टूडेंट्स वीडियो को स्किप ना करें। अब बात कर लेते हैं Registration last date के बारे में। अगर स्टूडेंट्स CS executive में अगर आपको बोथ ग्रुप का Exam देना है दिसंबर 23 में तो 31 मई 2023 आखिरी डेट है। अगर आपको सिंगल मॉड्यूल का Exam देना है तो आप लोग रजिस्ट्रेशन करवा सकते हो 31 जुलाई 2023 तक। और अगर आपको बोथ मॉड्यूल का Exam देना है June 24 में तो आप लोग रजिस्ट्रेशन करवा सकते हो 31 नवंबर 2023 तक। और अगर आपको सिंगल मॉड्यूल का Exam June 24 में देना है तो 31 जनवरी 2024 तक रजिस्ट्रेशन करवा सकते हो। देखो आप चाहो तो अभी रजिस्ट्रेशन करवा करके सीधा आप June 24 में भी Exam दे सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। जिस भी अटेम्प्ट में Exam देना सिर्फ और सिर्फ Exam फॉर्म फिल करना होता है, कैसे क्या करना वीडियो आएगा डिटेल में। देखो रजिस्ट्रेशन तो सारे स्टूडेंट्स बोथ ग्रुप का एक साथ ही होता, बट डेट याद रखना, इस डेट से पहले कर लोगे तो बोथ मॉड्यूल दिसंबर 23 में 31 मई से पहले, अदरवाइज आप एक मॉड्यूल का ही Exam दे पाओगे दिसंबर 23 में। मान लेते कोई स्टूडेंट्स 31 मई से पहले रजिस्ट्रेशन कर लेता है, बाद में जाकर के वन मॉड्यूल का Exam देना चाहे तो दे सकता है ना, सिर्फ और सिर्फ एक मॉड्यूल का Exam फॉर्म फिल करे, सिंपल सा बात है। अब बात कर लेते हैं रजिस्ट्रेशन कैसे करना है इसके बारे में। आप लोग रजिस्ट्रेशन करने के लिए लैपटॉप या डेस्कटॉप का ही यूज करें। गूगल पे लिखोगे icsi और icsi का ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाओगे, ऊपर में शो करेगा ऑनलाइन सर्विस, वहां पे ले जाना है अपने सर्कल को। यहाँ पे शो करेगा registered for cseet pass students, आपको इस पे क्लिक कर देना है। जैसे ही इस पे क्लिक करोगे, अब ध्यान से बातें को सुन लेना। रजिस्ट्रेशन करते समय आपके पास क्या क्या होना चाहिए, आपका फोटो होना चाहिए, सिग्नेचर होना चाहिए, ट्वेल्थ का मार्कशीट होना चाहिए साथ में, या हो नहीं हो सके तो आपके पास cseet pass result होना चाहिए, कैटेगरी सर्टिफिकेट भी होना चाहिए अगर आप अदर देन जनरल हो तो, आइडेंटिटी प्रूफ भी होना चाहिए जैसे कि Aadhaar card, PAN card, driving licence, इन सब में से कोई एक होगा तो चल जाएगा। पहले आप सारे स्टूडेंट्स वीडियो देख लो कैसे क्या रजिस्ट्रेशन होता है, कितना रजिस्ट्रेशन के लिए हमको पेमेंट करना होता है, सब कुछ इसमें पता चल जाएगा। ये सारा फाइल कौन से फॉर्मेट में होना चाहिए आपके स्क्रीन पे शो करा। इस फॉर्मेट के अलावा अगर आप अपलोड करोगे तो अपलोड नहीं होगा। साथ में फोटो और सिग्नेचर का कितना साइज चाहिए एमबी में वो भी लिखा हुआ है। इस एमबी से ज्यादा और इस एमबी से कम भी होगा तो नहीं होगा अपलोड।
अगर कोई भी फाइल अपलोड नहीं हो रहा है तो कमेंट बॉक्स में ये ना पूछे अपलोड नहीं हो रहा है, इस साइज या इस एमबी में नई फॉर्मेट में होगा इसीलिए अपलोड नहीं हो रहा। तो कमेंट करने से बेटर है कि उसको आपको सही करना है। ये सारे ऑप्शन पे आपको टिक करना है कि आपके पास ये अवेलेबल है। उसके बाद यहाँ पे क्लिक कर देना। जैसे ही क्लिक करोगे तो सी एस डब्ल्यू टी का यूनिक आईडी पूछेगा और साथ में सी एस डब्ल्यू टी का रोल नंबर पूछेगा। कैप्चा फिल करके सबमिट कर देना। ध्यान से बातें को सुन लेना। रजिस्ट्रेशन करने के दौरान अगर बीच में रुकते हो, पहली बात पूरा कोशिश करना एक बार में पेमेंट कर देना है, सब कुछ अपने पास अवेलेबल रखना है। इनकेस अगर रुकते हो तो आपके मेल पे एक यूनिक आईडी गया होगा, सी एस डब्ल्यू टी का यूनिक आईडी नहीं, एक न्यू यूनिक आईडी बनेगा जो कि आपके मेल पे आएगा। तो साइड में इनकम्प्लीट रजिस्ट्रेशन शो कर रहा है, वहां पे क्लिक करके आप आगे का प्रोसेस को बाद में कंटिन्यू कर सकते हो अगर बीच में रोकते हो तो। तो कोशिश ये करना है कि एक बार जब बैठो रजिस्ट्रेशन करने तो पूरा कंप्लीट करके ही उठना। बीच में कोई प्रॉब्लम हो जाता है तो इनकम्प्लीट रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करके आगे का प्रोसेस कंटिन्यू कर सकते हो। सारा डिटेल फिल करने के बाद आपको सबमिट पे क्लिक करना है। जैसे ही सबमिट करोगे तो आपके सामने न्यू डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। तो सबसे पहले वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो एग्जीक्यूटिव का ऑप्शन होगा, तो एग्जीक्यूटिव को सिलेक्ट कर दीजिएगा। इसके बाद क्वालिफिकेशन में C S double T pass यहाँ पे सिलेक्ट करोगे। आधार नंबर लिखना मैंडेटरी नहीं है, आप पे डिपेंड करता है, आप लिखना चाहो तो लिख दीजिए, अदरवाइज स्किप कर सकते हो। आप लोग अपना टाइटल को सिलेक्ट करोगे बॉयज एंड गर्ल्स के हिसाब से। आपका नाम यहाँ पे ऑलरेडी फील्ड होगा। इसके बाद आप स्टूडेंट्स को जेंडर सेलेक्ट करना है, मेल हो फीमेल हो ट्रांसजेंडर हो, अपने हिसाब से सिलेक्ट कर लीजिएगा। इसके बाद कैटेगरी सेलेक्ट करना है कि आप एस सी एस टी हो, ओ बी सी हो, जनरल हो, इसके हिसाब से आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लीजिएगा। और भी ऑप्शन है, सब कुछ अच्छे से पढ़ना है, सेलेक्ट करना है अपने हिसाब से। तो ये स्टूडेंट्स जनरल कैटेगरी से बिलोंग करती हो तो मैं जनरल सेलेक्ट कर देता हूँ। इसके बाद आप लोग अपना डेट ऑफ बर्थ को सिलेक्ट कर लीजिएगा। अच्छे से सेलेक्ट करना है, जल्दबाजी नहीं करना है। इसके नीचे में नेशनलिटी में इंडियन लिखा होगा। अपना फ़ोन नंबर है आपके पास तो फ़ोन नंबर दीजिए, अदरवाइज स्किप कर दीजिएगा। मोबाइल नंबर देना मैंडेटरी है। आप लोग अपना अपना मोबाइल नंबर लिखिए। इसके बाद री इंटर मोबाइल नंबर, इसके बाद आपको अपना मेल आईडी लिखना है। इसके बाद री इंटर मेल आईडी, ये सब लिखने के बाद आप लोगों को ओरिएंटेशन प्रोग्राम होता है, वन डे ओरिएंटेशन प्रोग्राम। इसके लिए कोई भी रीजनल ब्रांच को सिलेक्ट कर लेना है, कहाँ पे आप लोग करना चाहते हो। जो भी ब्रांच, जो भी एरिया आपके आसपास है वहाँ को आप लोग यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिए। कोशिश करना है आप लोग जहाँ पे रहते हो उसी एरिया को यहाँ पे सिलेक्ट करना है। वैसे आप बाद में चाहो तो किसी और जगह से भी one day orientation programme complete कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन यहाँ पे एक सेलेक्ट करना ही पड़ेगा। स्क्रॉल डाउन थोड़ा सा नीचे करोगे तो यहाँ पे आपका एड्रेस मांगेगा, एड्रेस सही से फिल करना, यहीं पे आपका बुक को डिलीवर किया जाएगा। जिन भी स्टूडेंट्स का क्रॉसपॉन्डेंस एड्रेस और परमानेंट एड्रेस सेम होगा तो टिक करके आगे का प्रोसेस कंटिन्यू करेंगे। दोनों एड्रेस सेम है तो टिक करना है, नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जैसे ही नेक्स्ट पे क्लिक करते हो यहाँ पे आपके सामने एक यूनिक नंबर आईडी आया है और ये आपके पास मेल पे आया होगा। आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, इनकेस मेल पे नहीं आता तो ये आपके पास प्रूफ रहेगा। यहाँ तक करने के बाद भी आप चाहो तो छोड़ सकते हो, बाद में जाकर के रजिस्ट्रेशन कर सकते हो, क्योंकि आपके पास यूनिक आईडी जनरेट हो चुका है। यही यूनिक आईडी को अपने पास रखना, इनकम्प्लीट रजिस्ट्रेशन वाले जहाँ पे मैंने स्टार्टिंग में बोला तो वहां पे लिखना पड़ेगा, तभी जाकर के आगे का प्रोसेस कंटिन्यू कर पाओगे। बट मेरे हिसाब से एक बार में ही रजिस्ट्रेशन पूरा करो। नेक्स्ट पे आपको क्लिक कर देना। जैसे ही नेक्स्ट पे क्लिक करते हो यहाँ पे आपको पापा और मम्मी का नाम पूछा जाएगा, तो आप लोग अपना पापा और मम्मी का नाम सही सही फिल कीजिएगा, जल्दबाजी में गलत फिल नहीं करना है। पापा और मम्मी के नाम लिखने के बाद स्क्रॉल डाउन करके थोड़ा सा नीचे आना, सही सही टाइप करना है, स्पेलिंग मिस्टेक मत कर देना।
यहाँ पे एक क्वालिफिकेशन डिटेल को ऐड करना पड़ेगा। तो आप जो भी पास हो, चाहे तो टेंथ का मार्कशीट भी अपडेट कर सकते हो, ट्वेल्थ का मार्कशीट भी अपडेट कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे स्टूडेंट्स का टेंथ का मार्कशीट अपडेट कर दे रहा हूँ, बाकी आप लोग चाहो तो ट्वेल्थ का मार्कशीट भी अपडेट कर दीजिएगा। देखो यहाँ पे कोई मेन सब्जेक्ट नहीं होता, तो मेन सब्जेक्ट में क्या करोगे, अपने हिसाब से जो भी टेंथ में सब्जेक्ट था उस सब्जेक्ट का नाम लिख दीजिएगा, या नहीं तो एन ए लिख दीजिएगा, एन स्लैश ए। पहले वाले बॉक्स में अपना स्कूल या कॉलेज का नाम लिखना है, इसके बाद यूनिवर्सिटी या बोर्ड का नाम लिखना है, इसके बाद मेन सब्जेक्ट मैंने बता दिया कौन से ईयर में आप Exam पास किए वो लिख दीजिए, सेलेक्ट कर दीजिए। ये सब करने के बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग नेक्स्ट पे क्लिक करते हो, एक काम करना कि ऐड मोर पे क्लिक करके ट्वेल्थ का भी डिटेल यहाँ पे फिल कर ही देना। ये दोनों डिटेल लिखने के बाद आप नेक्स्ट पे क्लिक कर दोगे। जैसे ही नेक्स्ट पे क्लिक करते हो तो यहाँ से पूछा जाए कैसे आपको cs course के बारे में पता चला, तो अपने हिसाब से कोई एक सेलेक्ट कर लीजिए, कोई कंपलसरी नहीं है कि क्या सेलेक्ट करें, इससे कुछ नहीं होगा। इसके बाद आपसे पूछा जाए क्या आप ऑप्ट करना चाहते हो क्लासरूम कोचिंग सेंटर, यस अगर करना चाहते हो icsi का तो यस, अदरवाइज नो पे क्लिक कर दीजिएगा। फिर से स्क्रॉल डाउन करके थोड़ा सा नीचे आ जाना। यहाँ पे अगर आप icsi का cs का स्टूडेंट्स जर्नल लेना चाहते हो तो यहाँ पे टिक रहने दीजिएगा, पाँच सौ रुपया लगेगा, या आप चाहो तो अनटिक कर सकते हो। तो अभी शो कर रहा है दस हज़ार छः सौ रुपया। जैसे ही मैं अनटिक करूंगा तो दस हज़ार एक सौ रुपया पेमेंट करना पड़ेगा। ये रजिस्ट्रेशन होगा बोथ ग्रुप का। यहाँ पे सिंगल सिंगल ग्रुप का रजिस्ट्रेशन नहीं होता, एक बार में दोनों ग्रुप का icsi पेमेंट करवा लेते हैं। बट आप रजिस्ट्रेशन डेट इंपॉर्टेंट होता है, कौन से डेट तक रजिस्ट्रेशन करते हो उस हिसाब से आप Exam फॉर्म फिल कर पाओगे। और स्क्रॉल डाउन करके थोड़ा सा नीचे आना, नेक्स्ट पे क्लिक कर देना। जैसे ही नेक्स्ट पे आप लोग क्लिक करते हो इस पेज पे अपना फोटो, सिग्नेचर, सारा क्वालिफिकेशन डिटेल अपडेट करना पड़ेगा। तो मैंने यहाँ पे फोटो, सिग्नेचर और सारा डिटेल यहाँ पे ऐड कर दिया। आप लोग भी देख सकते हो क्या क्या चीज़ ऐड करना, आप अपने हिसाब से ऐड कर दीजिएगा। जो जो क्वालिफिकेशन डिटेल आपको ऐड करना उस हिसाब से यहाँ पे ऐड करते जाइएगा। जितना भी डिटेल आप लोग ऐड करोगे नीचे में जो डैशबोर्ड है इसी डैशबोर्ड में शो करेगा। सारा डिटेल को ऐड करने के बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जैसे ही नेक्स्ट पे क्लिक करते हो इसके बाद अपना इन्फॉर्मेशन अच्छे से चेक कर लेना, कोई टाइपिंग मिस्टेक तो नहीं कर दी हो, स्पेलिंग मिस्टेक तो नहीं कर, सब कुछ अच्छे से चेक करना है। यहाँ से भी आप लोग बैक जा करके इसको सुधार सकते हो, लेकिन इसके बाद नहीं चेंज कर पाओगे। तो ये सारा इन्फॉर्मेशन को आपको एक बार अच्छे से चेक कर लेना है। और अगर कोई मिस्टेक लगता है तो बैक का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करके बैक चले जाना है। अदरवाइज कंफर्म पे क्लिक करके आपको कंफर्म एप्लीकेशन कर देना है। जैसे ही कंफर्म एप्लीकेशन करोगे यहाँ पे पेमेंट का ऑप्शन पूछा जाएगा। आप हमेशा बिल डेस्क से ही पेमेंट करना, चलान मत सेलेक्ट कर लेना। इसके बाद स्क्रॉल डाउन करके थोड़ा सा नीचे आना है। इसके बाद आपके सामने पेमेंट डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। बहुत सारे पेमेंट का ऑप्शन है, Q R code, UPI, debit card, credit card, किसी के भी थ्रू आप पेमेंट कर सकते हो। अब बात कर लेते हैं फ्री में बुक ऑर्डर कैसे करोगे। इसके लिए कोई भी फ्री में बुक ऑर्डर नहीं करना होता। ऑलरेडी जैसे ही आपने रजिस्ट्रेशन कर लिया और रजिस्ट्रेशन फ़ी के अंदर में इंक्लूडेड होता है बुक का फ़ी, ऐसे नहीं अधूरा रजिस्ट्रेशन। जैसे ही आप लोग पेमेंट कर दोगे, जैसे ही पेमेंट करोगे आपका कंफर्मेशन हो जाएगा रजिस्ट्रेशन। रजिस्ट्रेशन कंफर्मेशन का मेल आने में पाँच से सात वर्किंग डेज लग सकता है और आपको तीस से पचास वर्किंग डेज लग जाएगा बुक आने के लिए। रजिस्ट्रेशन करने के बाद रिलैक्स होकर के पढ़ाई करो, 30 से 50 दिन के अंदर में बुक आपके घर पे आ जाएगा। अभी तो आप लोग रजिस्ट्रेशन कर लो। Exam फॉर्म फिल करने से पहले ODOP pre exam test complete करना होता है, सबके बारे में इस चैनल पे वीडियो आता रहेगा। अगर आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब करते हो बिना टेंशन के रिलैक्स होकर के पढ़ाई कर पाओगे। तो प्लीज स्टूडेंट्स चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। और कोई भी एडिशनल डाउट हो, मुझसे बात करना है तो आप सीधा इंस्टाग्राम पे सर्च करो Chartered Studies और मुझे मैसेज कीजिए और मुझसे बात कर पाएंगे आप लोग।